नमस्कार दोस्तों मैं प्रेम नात्वर्मा अपलोग का हमारी यूटूब चनल जड़ी बूटी का देश्षिन उसका में स्वागत है जैसे कि दोस्तों आप इस पोधे को देख रहे हैं इस प्रिच को देख रहे हैं तो जानते भी होंगे अगर नहीं जानते तो मैं क्या करने के लिए बैठ हूँ आपको बताने के लिए दोस्तों यह कोई मामूली पेड नहीं है बहुत ही दिवे जड़ी बूटी है बहुत ही कारगर हो सब्सक्राइब है आप इसको देख लो और पैचानलो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि कि एक जिमा जिसको एक जिमा बोलते हैं कि एक जिमा हो जाता है हमको तो उससे एक जिमा से निजात कैसे पाना है तो दोस्तों आप इसको देख लो तो दोस्तों यह जो आप देख रहे हो पौधा यह जो पत्ते देख रहे हो आप यह कोई मामूली पत्ता नहीं है बहुत ही दिवे जड़ी बूटी है बहुत ही कार से कैसे निजात पाना है हमको तो आज एक जिमा के बारें बात करेंगे तो दोस्तों आप इसको देख लो और पहचान लो दोस्तों इसका पेड़ जो होता है मोगवा का पेड़ वह हमारे पूरे भारत में पाये जाता है अलग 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 नाम से जाना जाता है तो दोस्तों तो आप इसको देख लो और पहचानलो यह भारत अरश हर राजों में पाये जाता है तो इसकी यह देख लो इसके डंथल लेंगे और यह इतना दुधीला पौधा होता है इसमें बहुत ज्यादा दुध निकलता है दुधारू पौधा होता है तो इसमें से बहुत ज्यादा थोड़ा सा तोड़ोगे आप तो बहुत ज्यादा दूद निकलता है तो आप इसको देख लो यह देखो इसके पत्ते हैं आप इसको पहचान लो तो दोस्तों इसका पेड़ जो होता है कि दस फूट से लेके पचास फूट उचा होता है और बहुत ही विशाल पेड़ होता है इसमें महुआ आता है महुआ का फल होता है इसके बाद महुआ फूल होता है और इसके बाद को रिमना बोलते हैं उसको कोईनी कोईनी बोलते हैं इसका तेल जो होता है वो तेल खाने के यह वी काम में आता है और है उसकी के दबाईया भी बनाथे तो आय भेत्व के अनुसार यह ।다면 iska ने इसका सद्योस्ट से उपयोग होता है तो दोस्तों यह इसका थेल जो होता हो बहुत ही तो शक्तिसाली होता इस का तील तो बहुत 이ो को जर्भ से खतम करने की शंबता होती है इस मुगए के पेड में तो दोस्तों आपको एशा problem हो गया है एकजीमा हो गया है आपको करना क्या है कि इसके पेड को देख लेना है आपको आसानी से मिल जाएगा इसका पेड जो है वो बहुत आसानी से मिल जाएगा आपको बहुत आराम से मिल जाएगा हमारी भार दोसमें हर राजन पाए जाता है तो आपको इसके पेड़ को देखहें लेना है और इसके पत्ते को ले के आना है इसका पत्ता ले लेना है जो कूमल अपने एकजिमा के अकोर्डिंग जितना एकजिमा मतलब हुआ है ज्यादा अगर होगे आपके बोड़ी में ज्यादा है तो थोड़ा ज्यादा तदार में ले लो 10-15 ग्राम के मात्रा में ले लो इसके पत्ते को उसका लेब बना लो और उसमें आपको तिल का तेल मिलाना है तिल का तेल तिल का तेल उसमें 2-3 gram ३ाल दो 12-3 gram डालने के बाद आपको उसको गरम कर देना है जब गरम हो जाता तो उसको उतारदेना है मुझा हल्क nuovo गरम रहे तो आपको अपने एक जिम्म उसके लगाना है जितना हुआ है आपके पूरे गोड़ी में एक जिमा उस पर लगाना है आपको दो कि दिन आप लगाते हो तो धीरे-धीरे खतम होने लग जाएगा और कुछ दिन तक आप लगाते रहे एक हपते तक तो वह बिल्कुल जड़े खतम हो जाएगा आपका जैँ हो जाएगा फिर दुबारा एक जिमा होगा ही नहीं आपके बोड़ी भी तो दोस्तों जिस प्रकार से आपको बताया गया है उसी प्रकार से इसका इस्तमाल करना है और उतने ही मात्रा में आपको लेना है तो दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें अगर चैनल पर नए हैं तो चै वानाने का यही मोटिव रहता है आप सोस्त्रों मस्त्रों नमस्कार जैहिल